हम मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते। वह लोग अधिक से अधिक मूर्ति पूजा में विश्वास कर रहे हैं। वह भगवान बना करके मात्र पूज रहे हैं और जितना ही हम भगवान बना करके महापुरुषों को पूजेंगे, उतना ही हम महापुरुषों को बेचने का काम करेंगे। एक मनु का जो संविधान है वो पूरी तौर से इस प्रदेश में देखने को मिल रहा है कि जो व्यक्ति सच कहता है उसको लाठी मिलती है और जो पाखंड फैला फैलाता है, जो कांवड़ ढोता है, उसके ऊपर फूलों का वर्षा की जाती है। कि हम इकट्ठा होकर के किसी भ्रम में न आकर के हम संकल्प लें कि ऐसी साजिश रचने वालों के खिलाफ हमको खड़ा होना है और इनको हटाना है। जब तक इनको नहीं हटाएंगे तो भारत में जो कैंसर हो गया है उस कैंसर का खात्मा नहीं होगा।
नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं National Janmat और मैं हूं विनीत। इस वक्त मैं कानपुर के एनएस पैलेस पे खड़ा हूं। क्यों खड़ा हूं? क्योंकि यहाँ एक कार्यक्रम है, दो दिवसीय प्रांतीय बहुजन बौद्धिक सम्मेलन, जो बागी जी और इनके तमाम और बहुजन साथियों ने मिलकर आयोजित करा है। मैं आज इनसे बात करूंगा और जानूंगा कि इनके इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है और ये कैसे अलग हैं बाकी बहुजन संगठनों से या बाकी बहुजन कार्यक्रमों से। सबसे पहले बागी जी, आप ही बता दीजिए कि भाई कैसे आप सबसे अलग हैं और आपके कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था।
देखिए, हम मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते।
जी।
हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, पेरियार, ललई सिंह यादव, राम राम स्वरूप वर्मा, जय जगदेव प्रसाद कुशवाहा, कर्पूरी ठाकुर का जो विचार है, उन विचारों को लेकर के जो उन लोगों ने काम किया है, उसी से प्रेरणा लेकर के मैं उन्हीं के रास्ते पे चल करके समाज को इकट्ठा करने का प्रयास कर रहा हूँ।
हम्म। बाकी बहुजन संगठन भी तो यही कहते हैं।
वह लोग अधिक से अधिक मूर्ति पूजा में विश्वास कर रहे हैं, वह भगवान बना करके मात्र पूज रहे हैं और जितना ही हम भगवान बना करके महापुरुषों को पूजेंगे, उतना ही हम महापुरुषों को बेचने का काम करेंगे। हमको महापुरुषों को बेचने की ज़रूरत नहीं है, हमको महापुरुषों के विचारों को जो आम आदमी तक पहुंचाना है, जितना ही विचार उनके आम आदमी तक पहुंचेंगे, उतना ही हमारी समस्याओं का तेजी से समाधान होगा।
तो एक एक सवाल मेरे मन में ये है कि जो आपने गेस्ट इनवाइट किए थे, क्या बाकी कार्यक्रमों जैसे ही थे या आपके गेस्टों में कुछ डिफरेंसेस थे?
हमने पूरा का पूरा प्रयास किया है कि समाज के हर तबके को मंच पर लाने का प्रयास किया है और हर तबका, चाहे वो पचासी परसेंट समाज का कोई भी तबका है, अगर हम मुख्य अतिथि किसी जाति, दूसरे जाति को बना रहे हैं तो हमने कार्यक्रम की अध्यक्षता को सीधे सीधे हम दूसरी जाति के लोगों को इकट्ठा किया है, किया हूँ, क्योंकि जातियों से हम इनकार नहीं कर सकते।
हम्म। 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 हम्म।
जातियाँ पै, पैदा होते ही थमा दी गई हैं, इसलिए जो लोगों में भ्रांतियाँ पैदा हो गई है कि हमारे जो जो हेट भावना पैदा हुई है, हमने उसको ख़त्म करने का प्रयास किया है और सबको एक साथ बैठा करके एक संकल्प दिलाया है कि जब तक हम बहुजन समाज के लोग इकट्ठा नहीं होंगे तो हमारे बच्चे जो सपना देखें और कठिन परिश्रम करके इलाहाबाद, लखनऊ, दिल्ली में पढ़ रहे हैं, उनके सपने को तोड़ा जा रहा है, उनके सपने की हत्या हो रही है और शिक्षा से हमको दूर किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तमाम सारे लोग जो न्याय के लिए दर दर भटक रहे हैं, उनको आज एक ऐसी साजिश के तहत उनको न्याय से दूर किया जा रहा है, न्याय पूरी तौर से बिक रहा है। और इसके बाद जो साठ वर्ष की उम्र पार कर चुके एक एक सरकार की व्यवस्था है कि सबको स्वास्थ्य की व्यवस्था करे, आज पूरी तौर से स्वास्थ्य भी आम आदमी से दूर होता जा रहा है। और एक एक मनु का जो संविधान है वो पूरी तौर से इस प्रदेश में देखने को मिल रहा है कि जो व्यक्ति सच कहता है उसको लाठी मिलती है और जो पाखंड फैला फैलाता है, जो कांवड़ ढोता है, उसके ऊपर फूलों का वर्षा की जाती है, स्कूलों को बंद किया जा रहा है और तमाम सारे लोगों के सपने को तोड़ा जा रहा है। इसलिए हमने महसूस किया कि आज बहुजन समाज को इकट्ठा करके कम से कम उनके अंदर एक चेतना भरने का काम करें। और इस चेतना को लेकर के यही हमारा कानपुर में मात्र समापन नहीं है। हमने इसके पहले भी 40 जिलों में भ्रमण करके छोटी छोटी मीटिंगें कर करके लोगों को जगाने का काम किया है। और 7 अगस्त को मंडल दिवस के रूप में हम इलाहाबाद में मनाने जा रहे हैं। मंडल दिवस पर भी सारे लोगों को इकट्ठा करके कि किस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार में हमारे बच्चे जो मेहनत करके बाईस हजार पद लूट लिए गए हैं, उनकी मेरिट इतनी बेहतर मेरिट थी कि वो जनरल को भी फेस कर लिए थे, लेकिन एक साजिश के तहत, जाति के तहत उनको पूरी तौर से दरकिनार किया गया। लेटरल एंट्री के द्वारा जो लोक सेवा आयोग बना था, उस लोक सेवा आयोग को पूरी तौर से दरकिनार करके लेटरल एंट्री के द्वारा कुछ लोगों को बैठाने का प्रयास किया जा रहा है। इसलिए आज बहुजन समाज की जरूरत इस बात की है कि हम इकट्ठा होकर के किसी भ्रम में न आकर के हम संकल्प लें कि ऐसी साजिश रचने वालों के खिलाफ हमको खड़ा होना है और इनको हटाना है। जब तक इनको नहीं हटाएंगे तो भारत में जो कैंसर हो गया है उस कैंसर का खात्मा नहीं होगा।
मतलब आप बहुजनों को जोड़कर भारत के कैंसर का खात्मा करना चाहते हैं। तो अगर कोई मुझे जातिवादी ना कहे तो मैं एक छोटा सा ट्रायल करता हूं यहीं खड़े खड़े। आप अपना नाम बता सकते हैं?
अमर सिंह सागर।
आप अपना नाम बता सकते हैं?
सौरभ।
आप?
श्याम मनोहर।
आप?
डॉक्टर हरनारायण।
आप?
देवपाल यादव।
आप?
Vinay Kumar Indian.
Vinay Vinay Kumar Indian. आप?
आशुतोष भारतीय नागरिक।
मैं ये चाह रहा था कि हर व्यक्ति अपनी जाति बताए, जिससे ये नापा जा सके कि बहुजन एकता का जो इनका संकल्प है उस पर किस तरीके से चल रहे हैं। जब मैं इनका बोर्ड नीचे लिखा हुआ पढ़ रहा था तो मुझे महसूस हुआ कि जो बात इनकी, जो बा, जो बैलेंस इनकी बातों में है वो इनके कार्यक्रम में बना हुआ था। पर दुर्भाग्य से मेरी जो जातिगत समझ है वो जितनी थी उसके आधार पर इन्होंने नाम छुपा लिए अपने, तो मैं पकड़ नहीं पाया। फिर भी मैं इनके जो पूरे नाम पीछे लिखे हुए हैं उनसे मैं समझ पा रहा हूँ। कहिए तो आपको कुछ सुना दूँ। विनोद कुमार कनौजिया जी, आर के चौधरी जी, के पी सिंह जी, अतर सिंह जी, विनोद मिलिंद जी, जिन सारे नामों से आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकायदा बैलेंस है। आप गेस्टों का भी जो नाम है वो देख लीजिए, श्री एस आर सिंह, नीरज पटेल जी, कमल किशोर कठेरिया जी, और अतर सिंह जी, रंजन पासी जी, जिससे पता चलता है कि जो इनकी एकता बनाने का जो संकल्प है, इसका बैलेंस अभी तक तो है। आगे क्या योजना है?
बिल्कुल इससे बेहतर तरीके से जो छूट गया है उसको ले आकर के मुख्य रूप से सबसे अगली पंक्ति में बैठाएंगे और उस दिन हमारा संकल्प पूरा होगा जब जिनको समाज में जिनको अछूत कहा जाता है, जिनका छुआ हुआ पानी कोई नहीं पीता है, और आज भी जो वाल्मीकि समाज है, जिस दिन वह नारा संकल्प पूरा होगा, जिस दिन भंगी और ब्राह्मण एक समान हो जाएगा, उस नारे को हम लोग लेकर के कि भंगी को सबसे पहले ऊपर बैठाएंगे और उसके नीचे हम लोग खड़े होंगे, ता उसी दिन यह संकल्प जो है पूरी तौर से हम लोगों का पूरा होगा और हम लोग इसी पर काम कर रहे हैं।
आपका अगला कार्यक्रम आपने बताया,
अगला कार्यक्रम हमारा जो है मंडल दिवस पर हम जो है सात अगस्त को इलाहाबाद में कार्यक्रम करने जा रहे हैं।
जी, कितने कार्यक्रम करने का मकसद है आप?
हमारा पूरे प्रदेश भर में हमने टाइमिंग फिक्स कर लिया है कि हम फरवरी के महीने में लखनऊ के अंदर दस हजार लोगों को इकट्ठा करेंगे और उसके पहले हर मंडल पर हम सम्मेलन करके और इसके बाद फरवरी के महीने में उसकी डेट तय हो जाएगी और वह डेट तय करके फरवरी के महीने में हम लखनऊ में पूरे प्रदेश के लोगों को इकट्ठा करेंगे और इसके बाद दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में पूरे देश भर के लोगों को इकट्ठा करके एक संकल्प के साथ कि जो हमारी पूरी तौर से लोकतांत्रिक व्यवस्था को लूट रहा है, जो हमारे नागरिक अधिकारों को लूट रहा है, वह हमारा दुश्मन है और उस दुश्मन को उठा फेंकने के लिए जैसे दूध से मक्खी उठा के फेंक दी जाती है, उसी तरह से हम लोग को फेंकने का जो संकल्प है उसको पूरा किया जाएगा।
हम्म। ऐसे तमाम जो बहुजन संगठन हैं, इनके राजनैतिक होने का, इनका कुछ राजनीतिक एजेंडा होता है, इसके आरोप लगातार लगते रहते हैं। क्या आपका कोई राजनीतिक एजेंडा है?
हमारा कोई राजनीतिक एजेंडा नहीं है। हमारा पूरी तौर से एजेंडा सामाजिक और सांस्कृतिक है।
हम्म।
हम लोगों को इकट्ठा करके अगर समाज नहीं खड़ा होगा और एक रास्ते पे खड़ा नहीं होगा तो यह निश्चित है कि हम पार्टी और राजनीति की बात करते हैं तो यह तो पूरी पूरी बेमानी हो जाएगी और इसी का फायदा हमारा दुश्मन उठा रहा है। हम किसी भी कीमत पर इसका फायदा उठाने नहीं देंगे और कोई भी हम लोगों के साथ राजनीतिक यह नहीं है कि उसका राजनीतिक कोई महत्व है। मुझे एकमात्र एक काम करना है कि बहुजन समाज को एक साल के अंदर पूरी तौर से तैयार करके और 2024 में जो बहुजनों का संकल्प है इस देश के अंदर से यह कैंसर को हटाना है, वह संकल्प पूरा किया जाएगा।
ये जो कार्यक्रम मैंने देखा, मैं खुद भी इस कार्यक्रम में पिछले दो घंटे से बैठा हुआ हूँ, सारी चीज़ें मेरी नज़र के सामने हो रही थी और जो बातें इनसे हुई, आप इनकी बातों से सहमत असहमत जो भी हो, लेकिन बहुजन होने में कोई हर्ज नज़र नहीं आता और इनकी कोशिशों का क्या नतीजा होगा ये देखने वाली बात होगी। बने रहिए National Janmat के साथ। धन्यवाद।